Hello everyone, welcome to smart exam study. और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम 26 से 30 मई तक के टॉप 50 current affairs कवर करने वाले हैं। एक्चुअली इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दिए गए हैं, 50 क्वेश्चंस के बदले 60 क्वेश्चंस इसमें रखे गए हैं ताकि आप पूरे मई के current affairs एक ही वीडियो में कंप्लीट कर पाएँ। तो इसमें टॉप 50 क्वेश्चंस ना होकर 60 क्वेश्चंस रखे गए हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मजदूरों को रोजगार देने के लिए श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया है? तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश। श्रम सिद्धि अभियान के तहत पंचायतों के माध्यम से मजदूरों को रोजगार दिया जाएगा, डोर टू डोर सर्वे किया जाएगा और प्रत्येक व्यक्ति की जानकारी ली जाएगी कि कौन व्यक्ति ऐसा है जिसके पास रोजगार नहीं है मजदूर श्रेणी का। और इस अभियान के तहत मजदूरों के मजदूरी कार्ड भी बनाए जाएंगे, जिनके पास अगर जॉब कार्ड नहीं होगा उनके कार्ड बनाए जाएंगे। साथ ही जो अकुशल मजदूर होंगे उन्हें मनरेगा के तहत रोजगार दिया जाएगा और कुशल मजदूरों को उनकी योग्यता के अनुसार रोजगार दिया जाएगा। तो श्रम सिद्धि अभियान है मध्य प्रदेश सरकार का, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा किसकी अध्यक्षता में ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार करने के लिए एक कमेटी गठित की गई है? तो इसका आंसर है राजेश भूषण की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। तो इस कमेटी का नाम भी क्या हो जाएगा? राजेश भूषण कमेटी। किस चीज़ के लिए है? ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार करने के लिए। इसमें 11 मेंबर होंगे और ये कमेटी क्या करेगी? ये ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम है, इसकी जांच करेगी, इसको और ज़्यादा बेहतर कैसे बनाया जा सकता है वैश्विक मानकों के अनुरूप, उसके बारे में जानकारी देगी और उसकी कुशलता को कैसे बढ़ाया जा सकता है इस चीज़ पर अपनी सिफारिश देगी। तो इम्पोर्टेंट है काफ़ी ड्रग रेगुलेटरी सिस्टम में सुधार के लिए राजेश भूषण कमेटी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन या फिक्की महिला संगठन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है जानवी फूकन।
फिक्की का फुल फॉर्म अगर देखा जाए तो क्या होता है? Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry. तो फिक्की एक वैसे भी अपने आप में एक संगठन है और इसकी जो महिला शाखा है इसकी अध्यक्ष इनको चुना गया है जानवी फूकन को। तो जो महिला शाखा है इसका काम क्या है? महिलाओं में उद्यमिता क्षमता का विकास करना, उन्हें आर्थिक रूप से सक्षम बनाना और अपने पैरों पर खड़े होने के लिए उन्हें सशक्त बनाना। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके अध्यक्ष पहले हरजिंदर कौर थी, अब जानवी फूकन बन गई हैं। तो ये भी अगर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए तो किसके स्थान पर बनी है जानवी फूकन, तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो याद रखिएगा, हरजिंदर कौर का स्थान जानवी फूकन ने लिया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोरोना मृतकों के परिजनों को 4 लाख की सहायता देने की घोषणा की है? तो बिहार ने ऐसा किया है कि जो भी उनके राज्य में कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति उसकी मौत हो जाती है, इसका आंसर है बिहार। तो जो भी बिहार राज्य में कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति की मौत हो जाती है उसके परिजनों को 4 लाख रुपए की सहायता, आर्थिक सहायता बिहार सरकार देगी। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। किस देश ने हाल ही में अपना नया स्पेस ऑपरेशन स्क्वाड्रॉन लॉन्च किया है? तो जापान ने किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने खेल को उद्योग का दर्जा दिया है? तो मिजोरम ने दिया है। मिजोरम की कैपिटल क्या है? आप हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने शराब के अंकित मूल्य या MRP पर 50% कोविड टैक्स लगाया है? तो ये किया है उड़ीसा सरकार ने। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए प्रवास आयोग के गठन की घोषणा की है? तो प्रवास आयोग गठन किया है, प्रवास आयोग का गठन किया है उत्तर प्रदेश ने। याद रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है। भारत ने किस देश में इंडिया नामक एक वॉर गेम सेंटर की स्थापना की है? तो युगांडा में की है। युगांडा एक अफ्रीकी कंट्री है। इसकी जो कैपिटल है वो है कंपाला और करेंसी है युगांडा शिलिंग। तो ये वॉर गेम सेंटर क्या काम करेगा? वहाँ पे युगांडा में सैन्य प्रशिक्षण का काम करेगा और मिलिट्री बेस को बनाने में हेल्प करेगा युगांडा गवर्नमेंट की। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने भारतीय रेलवे स्टेशन विकास निगम IRDC में 24% हिस्सेदारी के लिए समझौता किया है? तो राइट्स ने ऐसा किया है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। विश्व बैंक ने किस भारतीय को दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन के लिए नियुक्त किया है? तो नियुक्त किया गया है आभास झा को, याद कीजिएगा। अगला क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय ने किस ऐप पर भारतीय मौसम विभाग की 7 सेवाएं शुरू की हैं? तो इस ऐप का नाम है उमंग ऐप। उमंग का फुल फॉर्म है unified mobile application for new age government. तो इसके माध्यम से सभी सरकारी सेवाएं ऑनलाइन उपलब्ध करवाई जाती हैं, आप लोगों को जानकारी होगी इसके बारे में। अब उमंग ऐप पर मौसम विभाग की भी 7 सेवाएं प्रोवाइड करवाई जाएंगी, तो याद रखिएगा कौन सा ऐप है ये, उमंग ऐप। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोरोना प्रभावित MSME उद्योगों के लिए रीस्टार्ट पैकेज की घोषणा की है? तो इसका आंसर है आंध्र प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल क्षेत्र को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए WHO ने किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो काफी बड़ी संस्था है ये, IOC, international Olympic committee. Olympic खेलों का आयोजन इसी के माध्यम से होता है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं थॉमस बैक या बाक, और इसका जो मुख्यालय है वो है लुजैन, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली में किसने भारतीय विवाद समाधान केंद्र का उद्घाटन किया है? तो AK Sikri ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई नहीं होगा बेरोजगार, सबको मिलेगा रोजगार, किस राज्य सरकार ने प्रवासी श्रमिकों के लिए योजना बनाई है? तो प्रवासी श्रमिकों के लिए रोजगार की योजना बनाई है मध्य प्रदेश सरकार ने। एक और श्रम सिद्धि अभियान अभी हम ऊपर पढ़कर आए हैं, तो दोनों चीज़ों को याद रखिएगा, ये योजना है और वो एक अभियान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसके द्वारा स्वास्थ्य कर्मियों के लिए नवरक्षक नामक PPE kit को विकसित किया गया है? तो भारतीय नौसेना ने विकसित की है नवरक्षक नाम से PPE kit, भारतीय नौसेना या नेवी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर बाढ़ खेत संरक्षण कार्यक्रम किस राज्य ने हाल ही में शुरू किया है? तो तमिलनाडु ने किया है।
कैचअप नामक कॉलिंग ऐप किसने लॉन्च किया है? तो कैचअप एक ग्रुप कॉलिंग ऐप है जिसे फेसबुक ने हाल ही में लॉन्च किया है। इसके माध्यम से सिर्फ कॉलिंग की जा सकती है और करीब 8 व्यक्ति एक साथ इसमें ग्रुप कॉल कर सकते हैं। वीडियो कॉलिंग इसके माध्यम से नहीं की जा सकती। तो याद रखिएगा, कैचअप फेसबुक ने ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने पहली बार दुर्लभ पौधों को विलुप्त होने से बचाने के लिए और संरक्षण के प्रयासों पर एक रिपोर्ट जारी की है? तो उत्तराखंड ने ऐसा किया है। दुर्लभ पौधों को विलुप्त होने से बचाने के लिए संरक्षण के प्रयास जो भी किए गए हैं उसके ऊपर एक रिपोर्ट पेश की है उत्तराखंड सरकार ने कि हमने ये प्रयास किए दुर्लभ पौधों को बचाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम अफ्रीकी देश नाइजर में भारत के अगले राजदूत कौन होंगे? तो पीके नायर। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, नाइजर में कौन है? नायर। नाइजर की जो कैपिटल है, नाइजर की कैपिटल है नियामी और एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है, तो याद रखिएगा इसको। सनराइज फूड्स लिमिटेड का 100% या 100% अधिग्रहण किस कंपनी ने कर लिया है? तो आईटीसी ने कर लिया है। आईटीसी काफी बड़ी कंपनी है, इसके काफी सारे प्रोडक्ट्स आते हैं, आपने नाम सुना होगा इसका। तो आईटीसी ने सनराइज फूड्स लिमिटेड का 100% अधिग्रहण कर लिया है, ओन कर लिया है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमा सड़क संगठन या बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा निर्मित 400 मीटर लंबी चंबा सुरंग का उद्घाटन किसने किया? तो नितिन गडकरी ने किया है। ये कौन से मंत्री हैं? आप हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दीजिए। तो चंबा सुरंग जो है इसको चार धाम प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया है। चंबा शहर के नीचे 400 मीटर लंबी एक सुरंग बनाई गई है। तो ये बनाया किसने है? बीआरओ ने, सीमा सड़क संगठन या बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने। तो ये भी याद रखिएगा किसने बनाई है ये। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूल के किस वैज्ञानिक ने इन्वेंटर ऑफ the year 2020 पुरस्कार जीता है? तो राजीव जोशी ने जीता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। हिल इंडिया लिमिटेड किस देश को टिड्डियों के प्रकोप से निपटने के लिए 25 टन कीटनाशक की आपूर्ति करेगा? तो ईरान को 25 टन कीटनाशक प्रोवाइड करवाएगा Hill India Limited. Hill India Limited का फुल फॉर्म है हिंदुस्तान इंसेक्टिसाइड्स लिमिटेड। इंसेक्टिसाइड यानी कि कीटनाशकों को बनाने वाली कंपनी है ये।
हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित हेलीकॉप्टर ड्रोन का सफल परीक्षण किया है? तो ये चीन ने किया है, चीन ने कर दिखाया है ऐसा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बॉलीवुड एक्टर ने अपने खुद के पर्सनल केयर ब्रांड फ्रेश की शुरुआत की है? ये फ्रेश यहाँ पे गलती से कुछ और नहीं लिखा हुआ है, जैसे इस ब्रांड की स्पेलिंग है उसी को लिखा गया है, तो फ्रेश ही है ये। तो इसको लॉन्च किया है सलमान खान ने। अभी इसका एक सैनिटाइज़र लॉन्च किया गया है, बाद में और भी चीज़ें, पर्सनल केयर ब्रांड है तो पर्सनल केयर की और भी चीज़ें इसमें शामिल होंगी। तो फ्रेश किसका ब्रांड है? सलमान खान ने भी लॉन्च किया है, याद रखिएगा। ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो SN Rajeshwari बने हैं, याद रखिएगा। किस IIT संस्थान ने ऑटोमोबाइल उद्योग के लिए हल्की मैग्नीशियम मिश्र धातु को विकसित किया है? तो IIT Madras ने ऐसा किया है, ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए हल्के वजन की मैग्नीशियम की मिश्र धातु बनाई है। न्यू डेवलपमेंट बैंक, अगला क्वेश्चन है, न्यू डेवलपमेंट बैंक का अगला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसका आंसर है मार्कोस ट्रॉयजो। ट्रॉयजो है, थोड़ा गलत लिखा हो गया है यहाँ पे, ट्रॉयजो है, YJO। तो याद रखिएगा, पहले इसके फर्स्ट अध्यक्ष जो थे, फर्स्ट प्रेसिडेंट जो थे वो थे KV Kamath, और 2014 में न्यू डेवलपमेंट बैंक बना था, शंघाई में इसका हेडक्वार्टर है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ट्राइफेड द्वारा वन धन योजना learning for post COVID-19 webinar किस राज्य में आयोजित किया गया? तो यह आयोजित किया गया राजस्थान में। इसका आयोजन कोविड-19 के बारे में आदिवासियों को जानकारी देने के लिए किया गया था। और ट्राइफेड का अगर हम फुल फॉर्म देखें तो इसका फुल फॉर्म होता है tribal cooperative marketing development federation of India. तो आदिवासियों के विकास और कोऑपरेटिव मार्केटिंग डेवलपमेंट के लिए ये काम करती है संस्था ट्राइफेड। सिंगापुर में भारत के अगले राजदूत कौन बने हैं? तो उसका आंसर है पी कुमारन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में साई इंग वेन किस देश के राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं? तो ताइवान के राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं। इंपॉर्टेंट है काफी, याद रखिएगा इसको। फ्लिपकार्ट ने आम के किसानों को समर्थन के लिए किस राज्य के आम विभाग के साथ, मैंगो जो डिपार्टमेंट है उसके साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक के मैंगो डिपार्टमेंट या आम विभाग के साथ फ्लिपकार्ट ने समझौता किया है आम के किसानों को समर्थन देने के लिए। हॉकी के महान खिलाड़ियों में से एक बलवीर सिंह का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में मोहाली में निधन हो गया? तो 96 वर्ष के थे ये, 96 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। इन्होंने 3 बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था। एक बार 1948 में, 1952 में और 1956 में। तो याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कोरोना वायरस के कारण रोका गया हुनर हाट किस माह से शुरू होगा? तो हुनर हाट जो कि आयोजित किया जाता था, कोरोना वायरस के चलते लॉकडाउन की वजह से अब इसको रोक दिया गया है। तो इसको सितंबर 2020 से शुरू किया जाएगा, स्टार्ट किया जाएगा हुनर हाट, याद रखिएगा। किसे जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ब्रजराज शर्मा को नियुक्त किया गया है जम्मू कश्मीर लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। विश्व थायराइड दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 25 मई को मनाया जाता है विश्व थायराइड दिवस। इस वर्ष की क्या थीम थी? Thyroid issues mother and baby. तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में युवाओं के लिए टॉप 10 वैश्विक पहलों में भारत के किस राज्य की खुडोल पहल की सराहना की है? तो मणिपुर की खुडोल पहल की सराहना की है, मणिपुर की है ये खुडोल पहल, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। ओला इलेक्ट्रॉनिक्स ने किस वर्ष तक भारतीय बाजार में अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसका आंसर है 2021 तक। 2021 तक ओला अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर इंडिया में लॉन्च कर देगा। ओला एक कैब सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है।
28 मई को विश्व भर में कौन सा दिन मनाया जाता है? तो मासिक धर्म स्वच्छता दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। इस वर्ष की इसकी थीम थी पीरियड्स इन पैंडेमिक, तो ये भी याद रखिएगा, इसकी थीम भी काफी इंपॉर्टेंट है। यह दिवस एक गैर सरकारी संगठन, गैर लाभकारी संगठन वॉश यूनाइटेड द्वारा शुरू किया गया है और वैश्विक मंच के तौर पर इसको मनाया जाता है। कई सारी एजेंसियां, गैर लाभकारी संगठन और मीडिया सुरक्षित मासिक धर्म प्रथाओं और स्वच्छता प्रबंधन के बारे में जागरूकता पैदा करने के काम करते हैं। तो फीमेल हाइजीन या इंटीमेट हाइजीन को कैसे बनाया जाए, महिलाओं में इसके प्रति कैसे जागरूकता बढ़ाई जाए, इसके लिए ये काम करता है और इसके लिए ये जो दिवस है ये मनाया जाता है, मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। तो इसको याद रखिएगा, मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे भी बोलते हैं इसको। अमेरिका ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए किस देश को हाल ही में 60 लाख डॉलर की मदद देने की घोषणा की है? तो पाकिस्तान को 60 लाख डॉलर दिए हैं अमेरिका ने कोरोना वायरस जैसी पेंडेमिक से निपटने के लिए। सरकार ने हाल ही में किस ऐप में सुरक्षा दोष खोजने के लिए बग बाउंटी प्रोग्राम की घोषणा की है? तो इसका आंसर है आरोग्य सेतु ऐप। आरोग्य सेतु ऐप में 40 दिनों में 11 करोड़ 40 लाख से अधिक लोगों तक पहुंचने वाला दुनिया का सबसे बड़ा कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग ऐप बन गया है। और जो इसमें दोष खोजने वाले को पुरस्कार राशि है वो 1 लाख रुपए पुरस्कार राशि के तौर पर दिए जाएंगे, अगर इसमें कोई त्रुटि या कोई एरर खोज पाता है कोई तो। विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 मई को मनाया जाता है। तो 28 मई को काफ़ी दो इम्पॉर्टेंट डेज हम पढ़ चुके हैं ऊपर, एक ऊपर पढ़ा है और एक ये है, तो दोनों को याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है डेज। किस देश ने अपने पहले स्टील्थ बॉम्बर का निर्माण हाल ही में कर लिया है? तो स्टील्थ बॉम्बर का निर्माण किया है रूस ने। केरल में किस ऐप के माध्यम से शराब बिक्री की जा रही है? तो बेवक्यू ऐप के माध्यम से शराब बिक्री केरल में की जा रही है, ताकि शराब की दुकानों पर जो भीड़ बढ़ रही थी उसकी वजह से सोशल डिस्टेंसिंग नहीं हो पा रही थी, इस सारी समस्या को दूर किया जा सके।
अगला क्वेश्चन है, कोलैब ऐप हाल ही में किसने लॉन्च किया है? तो फेसबुक ने लॉन्च किया है। इसके माध्यम से कम ड्यूरेशन में यूजर एक म्यूजिक वीडियो बना सकेंगे, कम ड्यूरेशन वाला। तो याद रखिएगा, कोलैब ऐप फेसबुक ने लॉन्च किया है। एक कैचअप ऐप भी फेसबुक का ही था जो हम ऊपर पढ़ते हुए आए हैं। अगला क्वेश्चन है, डेलॉइट के हालिया अध्ययन के अनुसार वैश्विक चिंता सूचकांक में किस देश को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये स्थान प्राप्त हुआ है भारत को। डेलॉइट ने global state of the consumer tracker नामक एक सर्वेक्षण किया, जिसमें 18 से अधिक आयु वर्ग के लोगों को रखा गया था और उसके माध्यम से देखा गया कि भारत में उपभोक्ता इस अनिश्चित समय के दौरान सबसे ज्यादा चिंतित हैं। इस सूचकांक में भारत को 33 के स्कोर के साथ वैश्विक चिंता सूचकांक में सबसे ऊपर रखा गया है। भारत के बाद मैक्सिको और स्पेन का स्थान है। भारत को 33 स्कोर प्राप्त हुआ। भारत के बाद मैक्सिको और स्पेन का स्थान आया। लेकिन अब ये देखा भी जा रहा है कि मई के बाद चिंता के स्तर में, चिंता के स्कोर में भारत के कमी आ रही है धीरे धीरे। तो हम बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, विश्व में सबसे ज़्यादा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने लाख की खेती को कृषि गतिविधि घोषित करने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर है छत्तीसगढ़। लाख जिससे चूड़ियां वगैरह बनाई जाती हैं। हाल ही में सुर्खियों में रही पुंटियस सैंक्टस किसकी प्रजाति है? तो ये मछली की प्रजाति है। इसका आंसर है मछली, याद रखिएगा। यह एक सिल्वर फिश की प्रजाति है पुंटियस सैंक्टस, और मीठे पानी की मछली है, तो याद रखिएगा इसको, इंपॉर्टेंट है काफी। अगला क्वेश्चन है, केरल की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? तो श्री आर श्रीलेखा बनी है, याद रखिएगा, पहली महिला डीजीपी केरल की। भारत के पूर्व नौसैनिक जहाज आईएनएस कलिंग में एक मिसाइल पार्क की आधारशिला रखी गई, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है अग्निप्रस्थ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय पुरातत्व विभाग को किस देश में 1100 वर्ष पुराना एक शिवलिंग प्राप्त हुआ है? तो 1100 वर्ष पुराना शिवलिंग प्राप्त हुआ है वियतनाम से। अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 मई को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस।
NPCI ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित कौन सा चैट बॉक्स लॉन्च किया है? तो पाई नामक चैट बॉक्स NPCI ने लॉन्च किया है। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित है। FSSAI के नए CEO कौन बने हैं? अरुण सिंघल बने हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। नासा ने अपनी अगली पीढ़ी के space telescope wide field infrared survey telescope का नाम किसके नाम पर रखा है? तो नैन्सी ग्रेस रोमन के नाम पर नासा ने इनका अपनी टेलीस्कोप का नाम रखा है। किस राज्य ने नीट के उम्मीदवारों के लिए फ्री ऑनलाइन कोचिंग शुरू की है? तो तेलंगाना ने ऐसा किया है, फ्री ऑनलाइन कोचिंग नीट के उम्मीदवार ले सकते हैं। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी का हाल ही में निधन हो गया? तो छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे, जिनका हाल ही में अभी स्वर्गवास हो गया, अजीत जोगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन UN military gender advocate award पाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? तो सुमन गवानी बन गई हैं। लास्ट क्वेश्चन है ये, लेकिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफी। UN military gender advocate award मिला है सुमन गवानी को। ये यूएन की शांति सेना में दक्षिणी सूडान में एक मिशन के तहत कार्य कर रही थी, तो अब ये मिशन कंप्लीट हो गया है, इसके लिए इनको अवार्ड दिया जा रहा है UN military gender advocate award.
तो ये थे टॉप 60 क्वेश्चंस। इस बार टॉप 50 ना होकर टॉप 60 क्वेश्चंस थे। तो उम्मीद करते हैं आपने इन वीडियोस से, इन क्वेश्चन से कुछ सीखा होगा और आगे भी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। और पढ़ते रहिए, पॉजिटिव रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।